अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज Rubina Ansari Kitchen में आपके लिए शिमला मिर्च और आलू की तरकारी तैयार हो रही है। दो बड़े साइज़ के आलूओं को छोटे छोटे टुकड़ों में काट के नमक के पानी में भिगो दिया है। दो ही शिमला मिर्चें ली हैं जिन्हें छोटा छोटा काटा है। दो टेबलस्पून हरा धनिया, दो हरी मिर्चें, क्वार्टर कप सरसों का तेल, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक एक बड़े साइज़ का टमाटर और प्याज जो छोटे टुकड़ों में कटा है, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, दो पिंचेस कलौंजी, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक एक एक टीस्पून नमक, सुर्ख मिर्च और क्वार्टर टीस्पून हल्दी है। सॉस पैन में सबसे पहले मैं सरसों का तेल डाल के और फ्लेम को हाई करूँगी ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए और इसमें जो स्मेल है वो निकल जाए। जब इसमें से धुआं निकलने लगेगा तो फिर हम आपसे मिलते हैं। व्यूवर्स, तकरीबन दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये देखिए इसमें से थोड़ा थोड़ा धुआं निकल रहा है। अब इसमें मैं ज़ीरा, कलौंजी और प्याज डालूँगी और इसे मैं थोड़ा सा फ्राई करूँगी। हमने इसे बिल्कुल गोल्डन नहीं करना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। दो से तीन मिनट लगे और अब मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। इसे भी मैं एक मिनट तक फ्राई करूँगी। व्यूअर्स, एक मिनट हो गया है। अब मैंने खुश्क मसाले डाल दिए हैं। इसे थोड़ा सा भून के और इसमें आलू डालूँगी। आलू में से पानी निकाल के मैंने साफ़ पानी से इसे धो लिया था और अब इसको भी मैं थोड़ा सा भून रही हूँ। व्यूअर्स, तकरीबन दो मिनट तक मैंने भूना है। अब इसमें मैं एक मग पानी का डाल के और ढक कर रख रही हूँ। अभी उबाल आता है, फ्लेम हाई है। जब उबाल आ जाएगा तो फ्लेम को फिर मैं गलने के लिए लो करूँगी। व्यूअर्स, एक मिनट में उबाल आ गया है। ढक कर फ्लेम को मीडियम लो कर रही हूँ और ये गलेंगे। तकरीबन पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक करते हैं आलूओं को। देखिए ग्रेवी भी कम हो गई है, आलू नाइन्टी परसेंट टेंडर हो गए हैं। अब मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ और टमाटर डाल के इसे भी मिक्स करके और ढक के रखूँगी ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाएं। व्यूअर्स, तकरीबन एक से दो मिनट लगे हैं और टेक्सचर बता रहा है कि टमाटर गल गए हैं। देखिए अच्छे खासे गल गए हैं। अब इसे मैं थोड़ा सा भून रही हूँ। मिक्स करने के बाद फिर मैं इसमें शिमला मिर्चें डालूँगी। आपको पता है कि शिमला मिर्चों को गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। हरा धनिया और हरी मिर्च भी मैं इसी वक्त डाल रही हूँ। इन्हें मैं मिक्स करके थोड़ी सी देर तक भूनूंगी और भून के फिर हम ढक्कन रख के और लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक इसे रखेंगे ताकि शिमला मिर्चें भी सॉफ्ट हो जाएं।
व्यूअर्स, तकरीबन तीन मिनट हो गए हैं और देखिए शिमला मिर्चें भी अच्छी सी सॉफ्ट नज़र आ रही हैं, कलर भी चेंज हो गया है। इसे मैं मिक्स कर रही हूँ और मिक्स करने के बाद फिर फ्लेम ऑफ करके आपके लिए डिश आउट करने की तैयारी कर रही हूँ। तो ये देखिए डिश आउट हो रहा है, तो मिलेंगे प्रेजेंटेशन पे। व्यूअर्स, आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी शिमला और आलू की तरकारी तैयार है। इसे मैंने रोटी के साथ सर्व किया है। इसे आप Naan के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत मज़ेदार लगेगी। और एज अ साइड डिश उबले हुए चावल और दाल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।